और अगर आप हमारे चैनल में नहीं हैं देखिए यहां पर सस्क्राइब के लाल बटन है और बेल आइकन में प्रेस कर दीजेगा ताकि आपको नहीं वीडियो की सूचना मिलती रहें यस बैंक, हम यस बैंक के बारे में बात करेंगे और इनके रिजल्ट्स आ चुके हैं नियूज पहले मैं पहले पाद देता हूं यस बैंक के बारे में पहले मैं बता दू कि किस भाव पर ट्रेट करेंगे 26 अप्रिल 2019 और कल जो यह मार्क क्लोज हुआ जिस प्राइस पर BSC पर 277 पर 40 पैसे पर और 52 वीक लो बनाया थे 146 और हाई था 404 तो अपने हाई से लो इतना डाउन गया और अभी बीच में यह मतलब पंदरा सो साथ क्लोड रुपए प्रोविजंस जंप नाइन टाइम्स इयर और नियर इनको लॉस हुआ है तो इनके जो MD साहब है उनका क्या कहना है देखिए यहां पर रिजल्स है मैं अभी आपको दिखाऊंगा डिटेल्स में फिलाल मैं पर देता हूं कि इस ल minority in our businesses,our digital innovation is cutting edge and will help us differentiate our product proposition and embrace a broader client universe. Importantly we will continue expanding our corporate businesses which is the foundation on which yes bank has been built said रमनित गिल साह । अच्छछड है तो रुपए पर शेर के साहब से एनोने प्रोविज हुनोने प्रोविज रक्पोर रुष में और चाहँ अनोने प्रोविज है क्या हुआ ह। बूड मैं क्या हुआ है प्रोपे of RS2 पर एक पुटी शेयर आचा डिविडेंट क्यों देते हैं यह लोग देखी अभी जैसे कंपनी में का एक तो एक साल से इस पर बहुत सबर्तस्त इसकी पिटाई हो रहे है शेयर की और 147 तक इसने 404 के हाई से नीचे लोपे गया था तो कहीं ने कहीं निवेशक जो उपर क के लेविल पर बाइंग कर रखी रही होगी उनको काफी नुक्सान हुआ तो ऐसे में क्या होता है कि अभी जिसे क्वाटर फोर्ड के रिजल्स आए तो उसमें लॉस दिखा है काफी लॉस हुआ इनको तो इस वज़े से फिर इस पर प्राइस पर दबाव पड़ेगा शेयर बनाए रखें और क्योंकि क्या होता है कि एक-दो क्वाटर रिजल्स आ जाते हैं तो लोग थो आसा घवरा जाते हैं क्योंकि जब प्राइस टूटता है लेकिन फिर भी अपने हाई से काफी लोग पर आया तो डिविडेंट इसलिए बोर्ड ऑफ मेंबर्स जो है इनके डि प्राइस नहीं बढ़ रहा है तो अट-लिस शेर तो उतने बने ही हुए है न तो कुछ तो उनको रिवेन्य जन्रेट हो रहा है जो भी टैक्स फ्री जो डिविडेंट होता है बाकि डिविडेंट तो तभी कंपनी बागती जब उतको नेट प्रॉफित अच्छा हो तो करते हैं आगे की ओर देख लेते हैं यर-on-year के पहले रिजल्ट मार्च 18 में और मार्च 19 के यर-on-year जो रिजल्ट है देखिए जहां इंट्रेस्ट अनिंग इनकी 5742 करोड थी वहां मार्च 19 में 7856 करोड की हो गई है और 36.80% की बढ़ा थे लेकिन वहीं ऑपरेटिंग प्र 1935 थी सीधे मार्च 19 में 1330 रहे थे 38% की negative में इनका NPA भी 1.22% increase हुआ है ग्रॉस NPA भी इनका increase हुआ है देखिए जबर देख तो डबल ही हो गया 1.28% से 3.3 तीन गुना हो गया मैं डबल हो गया 3.22% 1.94% और नेट प्रॉफिट में जहां मार्च 18 में 1189 करोड की जहां इनका NET प्रॉफिट था वहीं सीधे मार्च 19 में नेगेटिव पंदरा सो 6 करोड यानि 227% के आसपास इनको नेगेटिव में नेट प्रॉफिट यहां पर शो हो रहा है तो काफी लाउस है और इस वज़े से यहां पर प्रमोटर्स देखिए अपनी जहां मार्च 19.82% की इनकी होल्डिंग थी वहीं 19.8% की होल्डिंग प्रमोटर्स पास बच्ची और इनने 3.64% की गिरवी रख दिये हैं यहां पर तो यहां पर डिक्रीज हुए थोरी से होल्डिंग और म्यूचल फंस ने अभी भी होल्डिंग काफी बनाई हुए 33 स्क्रीम्स न तो चलिए अब हम देख लेते हैं क्वाटर के यह मैं चार्ट पर आ गया हूँ एक साल के अब यहां सब कुछ ठीक चल रहा था पैरलल चल रहा था हाई बनाया था इसने 404 का 20 अगस्त को और उसके बाद सीधे फिर डाउन साइड फिर तो इस तर्म खाई जैसा दिख रहा ह यहां पर देखी नीचे धम से यहां पर गिरा 204 रुपए पर अठाई सप्तम्बर को फिर उसके बाद थोड़ा सा बांस बैक किया फिर ऐसे पैटन पर चलता है लेकिन लो बनाया इसने फिर आपको 100 147 147 इसने बनाया था 29 नवंबर पिर यहां पर चलता हुआ यहां पर अ लेकिन नेक्स्ट जब मंडे को मार्केट खुलेगी तब इसका कितना जा सकता है लोग क्योंकि मुझे लग रहा है दबाव ज़रूर बनेगा क्योंकि रिजल्स का बड़ा प्रभाव पड़ता है अब मैं मार्केट का पो गएरा अभी थोड़ा से समेंचेंज़ होंगे ले कि फिलाल मैं चलता हूँ सीधे आपको ले चलता हूँ फनेंशल पे क्वाटर के दिकिन जा दिसंबर 18 में 7958 करोड की इंट्रेस टेंडिंग थी वही मार्च 19 में 7856 की है यहां पर डाउंसाइड है और नेट प्रॉफिट में जहां 1001 कर दिसंबर 18 में थे वही मार्च 19 मे इस क्वाटर में 1506 करोड कर सीधे नेगेटिव लाउस है तो अब इसमें घवराय नहीं जो निवेशक बने हुए है यस बैंक एक अच्छी बैंक है और मुझे लगता है कि एक दो क्वाटर के रिजल्स थोड़े से आ गये हैं हाला कि एक साल से इस पर बहुत जादा किसी की नजल लग गई है। कभी कोई न्यूस की वज़े से कभी रवी आइए की डाइडलाइन से कभी मैनेज़मेंट की वज़े से थोड़े से इसमें प्रॉलम थे लिकिन डामेनेजमेंट जो स्थिर हो गया है अब रिजल्स अपने हिसाब से सब देख रहे हैं तो यह पार ने में आया है पर उन तो आशा है कि आने वाले समय में धीरे धीरे इसमें सुलहार आएगा और लंबे समय के जो निवेशक हैं उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है बने रहें बैंक है हां ये मौके भी इनको आप अपोर्चनुटी मानिए कि चलो ठीक है अगर आप उपर के ले व्रज भी कर सकते हैं ये मेरा अपना कहना है बाकी जैसे आपके अपनी सूजबूज और ये इस्ट्रट्जी हो सकती बाकी लंबे समय की निवेशकों को बिल्कुल भी घबराने के जरूरत नहीं जो लोगों ने तीन साल पांच साल छे साल दस साल ऐसा सोच के इसमें इनव आके दे सकती है तो रिजल्स भी मैंने बता दिये दोस्तों और न्यूज अपडेट कर दी आपको डिविडेट भी देने वाली है और बाकी इस पर नजर बनाए रखते हैं मंडे को क्या होने वाला कुछ ऐसा का इसमें जलजला आता है तो वो भी देखेंगे हम लोग हर ची आता है में देन्न हल जर आता है भी आता है जाम वे द हम दे बता है झाल्यजव टोस्तों के दे